भाजपा सरकार में अनुस्जित जाती आयोक के अधक्च और विधायक रहे रामजी भारती ने पत्रकारों को दवाने डराने और मांसिक रूप से परिसान करने के मकसद से आयोक के समक्च पत्रकारों के खिलाप जूठी सिकायत किया था यह खुलासा आजाक थाना राजनांद गाओं के जांच परतिवेदन में हुआ आपको बताते हैं कि गत दिनों रामजी भारती की धर्मपत्नी के द्वारा राधानी रायपूर राजनांद गाओं यहम डोंगरगर में प्रेस कॉंफरंस की गई थी जिससे पत्रकारों के अपने अपने न्यू चैनल पॉर्टल में यतायोत लगाया उसके बाद से पूरो विधायक रामजी भारती ने रायपूर राजनांद गाओं यहम प्रेस क्लब डोंगरगर के सदश्यों को बदले की भावना से मांशित प्रतार्णा के साथ अजाक में जूटी शिकायत किय कि रामजी भारती और उनके पत्री स्रीमती संगीता भारती के मद्ध तलाक संबदी परिवारी के मामला मानी रायपूर में विचारा धिन है किसी प्रकार का जाती गत गाली गलोज का होना नहीं पाये गया और डोंगरगर प्रेस क्लब के सदश्यों ने दक्चसोन कुमार स जी के नितित्यों में डोंगरगर थाना पहुचकर पत्रकारों पर जूटी सिकायत करने वाले रामजी भारती के खिलाप कारवाई की मांग करते हुए शिकायत पत्र सौंप गया है कि द्वारा प्रेस क्लब डोंगरगर के बारे में जूटी सिकायत अजाक थाना में की गई ती जिसकी जाज की गई पत्रकारों प्रेस क्लब डोंगरगर के साथियों ने अजाक थाना में जाक भी दिया गया था और वो सारी सिकायत रामजी भारती के जूटी पाई गई इस इस बारे में प्रेस क्लब डोगागर ने डोगागर थाने में आकर राम जी भारती खिलाब एक शिकायद प्रस्तूत किया है और इस बारे में प्रस्तूत किया गया है कि इसमें त्वरित करवाई करें डोंगर घर के पूर्व भाष्पा विधायक के अगिन्स में उन्होंने विकिस शिकायद दी है कुछ दिनों पुर्व उनके खिलाब एक प्रिस कॉंट्रेंस हुआ था जिसकी विशावफ्त पर उन्हों करवाई की जाएगी अभी प्रेस क्लब की दोरा जो सिकायत दिया गया है वह जांच का विशय है प्रतिविधन की कौपी उन्होंने उसमें सलगनक में सामिल की है उस आधार पर जो भी अग्रिम करवाई की जाएगी वो